Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं बेबी frock और sarara cutting आपको सिखाऊंगी। ये मैंने स्पेशल पंद्रह अगस्त के लिए बनाया है। इसका स्टिचिंग मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। आज हम लोग cutting सीखेंगे। चलिए हम लोग cutting स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने ढाई मीटर कपड़ा लिया है और इसमें sharara और frock दोनों ही cutting करूंगी। देखिए, मैंने कपड़ा को फोल्ड कर दिया, दो फोल्ड में फोल्ड करके उसको चार लेयर में बिछा दिया। देखिए, इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। अच्छे से सेट करने के बाद देखिए, मेरा टू और दो फोल्ड नीचे है मेरा, और इंची टेप को लेंगे और अच्छे से इसको कपड़े को सेट कर देंगे और ऊपर से एक सीधा लाइन ड्रॉ कर देंगे। मेरा कपड़ा जो भी तिरछा होगा वो सीधा लाइन ड्रॉ करने में निकल जाता है। यहाँ से मैंने टॉप पार्ट का लेंथ ग्यारह इंच ली हूँ और इसको सीधा एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये मेरा टॉप पार्ट है। और यहाँ से कंधा के लिए मैंने पाँच इंच पे निशान लगाया और आर्म होल के लिए भी मैं पाँच इंच ले रही हूँ। ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा दिखेगा, बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बनेगा। अब यहाँ चेस्ट के लिए हम सात इंच पे मार्क करूँगी और नीचे मैं साढ़े छः इंच पे मार्क करके ऊपर से तिरछा मिला दूँगी। और ये जो मेरा एक्स्ट्रा लगाया है वो मेरा मार्जिन है। और यहाँ से आर्म होल के लिए राउंड शेप दे के उसको भी लाइन ड्रॉ कर लूँगी और नीचे हाफ इंच पे निशान लगा के एक सीधा एक गुलाई में उसको राउंड शेप दे के उसके बाद इसका cutting कर दूँगी। देखिए, ऐसे cutting कर देंगे और यहाँ से भी इसको काट के निकाल देंगे। ये मेरा टॉप पार्ट है। अम्ब्रेला frock की cutting कर रही हूँ मैं। यहाँ छोटे से नॉचेस लगा देंगे। यहाँ तक हम लोग को सिलाई करना है, इससे पता चल जाता है कि हाँ, हमको यहाँ तक सिलाई करना है। और पीछे भी हम उसी तरह एक मार्क मार्क लगा लेंगे। देखिए, कपड़े को मैंने दो फोल्ड में किया। दो फोल्ड में करने के बाद इसको तिरछा मिलाते हुए अच्छे से सेट कर दूंगी। और टॉप पार्ट को लेंगे और यहाँ से कमर का जो भी मेरा मेजर होगा वहाँ से रख के नाप लेंगे और यहाँ पे निशान लगा लेंगे। और इंची टेप लेंगे, ऊपर से नापेंगे कितना इंच आ रहा है मेरा। ऐसे ही गोल गोल पूरा साढ़े नौ पे लगा के उसको गोल गोल राउंड शेप दे दूंगी।
दस ग्यारह इंच ऊपर करके और नीचे से मैं मार्क करूँगी। जो भी मेरा लेंथ होगा उतना लेंगे हम। मैं पच्चीस इंच का बना रही हूँ इसका लेंथ frock के। नीचे ऐसे ही मार्क करते जाएंगे, गोल गोल ही ऐसे मार्क करते जाएंगे। इंची टेप को गोल गोल घुमाते घुमाते मार्क कर देंगे। उसके बाद खल्ली से गोल राउंड दे देंगे, इसको cutting कर लेंगे। इसको भी मैं काट के निकाल लूँगी। इसको साइड से खोल लेंगे। यहाँ देखिए मेरा जो जॉइंट पड़ा हुआ है, तो इसके लिए जो कपड़ा मेरा था बचा हुआ यहाँ पे उसके ऊपर रख के और जैसे जैसे है वहाँ पे जोड़ना है उसके ऊपर रख के और cutting कर लेंगे उसी के शेप में। इसको मैं ज्वाइन कर दूँगी, उसमें ज्वाइंट आ जाता है। अम्ब्रेला frock बनाइएगा तो आप भी यहाँ पे ज्वाइंट हो जाएगा। ये मेरा टॉप है, इसको ऊपर रख के और इंची टेप से देखिए मैं नाप के बता रही हूँ। यहाँ देखिए मेरा पच्चीस इंच है, तो चौबीस इंच मेरा रेडी चाहिए। एक इंच मैं मार्जिन के लिए ली हूँ। ये मेरा बैक पार्ट है, ये मेरा फ्रंट है।
जहाँ लौट के वापस जा ना सका।
यहाँ गला के लिए लेंगे डेढ़ इंच पे मार्क करके, लंबाई लेंगे साढ़े तीन इंच पर। इसको एक बॉक्स बना लेंगे और गोल शेप दे के इसको cutting कर लूँगी और आर्म होल थोड़ा सा छाट लूँगी आगे का, पीछे का जो है वैसे ही रहेगा। और फिर यहाँ पे मैंने बैक वाला टॉप टॉप पार्ट लेकर यहाँ भी डेढ़ इंच देकर और साढ़े चार इंच पे साढ़े चार इंच पे मैं राउंड शेप दे के यहाँ पे गोल cutting कर दूँगी। ये मेरा बैक का पार्ट है, ये मेरा घेरा है। इसके ऊपर करके इसको मैं साइड। अब चलिए बाजू के cutting करते हैं। कपड़े को मैंने चार फोल्ड में बिछा लिया है और यहाँ से बारह इंच मेरा बारह इंच के लिए मैं बाजू बना रही हूँ। तेरह इंच पे मार्क कर दूँगी और सीधा यहाँ से नीचे डेढ़ इंच देकर और तिरछा लगा दूँगी और यहाँ से चार इंच पे मार्क करूँगी और थोड़ा सा मार्जिन लेकर इसका cutting कर दूँगी।
ऐसे cutting करूँगी, साइड से भी काट लेंगे और बीच में नोचेस लगा देंगे और दो पल्ला पकड़ के थोड़ा सा राउंड शेप दे दूँगी। मेरा बाजू था और ये मेरा गला के पट्टी है, उरे पट्टी करके मैं काटी हूँ। और मैंने कपड़े को चार फोल्ड में बिछा ली हूँ और कपड़े को सीधा कर लूँगी, स्केल के हेल्प से सीधा राउंड ड्रॉ कर लूँगी। और यहाँ से डेढ़ इंच पे निशान लगा के और इसको भी सीधा लाइन ड्रॉ कर दूँगी। ये मेरा इलास्टिक के लिए है, जो कि आधा इंच का मेरा इलास्टिक है और टॉप पार्ट का लेंथ ग्यारह इंच है मेरा। दस इंच का बनाऊंगी और एक इंच मार्जिन है मेरा, तो ग्यारह इंच पे मैं निशान लगा दी। और कमर के लिए आठ इंच पे लगा के और नीचे आसन के लिए मैं आठ इंच पे मार्क करके इसको सीधा लाइन ड्रॉ करूँगी और डेढ़ इंच पे निशान लगा के इसको गोल शेप देकर उसको निशान लगा दूँगी। और यहाँ से साढ़े छः इंच पे लगा कर और एक इंच के मार्जिन दे के उसको भी सीधा कर दूँगी और इसको cutting करूँगी। इसको ऊपर से भी काट लेंगे और साइड से भी इसको जैसे लगाए थे निशान वैसे ही cutting कर लेंगे। ये मेरा टॉप पार्ट था और ये मेरा घेरा का कपड़ा है जो चुनट करेंगे। डेढ़ इंच पे मैं नीचे मार्क करके इसको सीधा लाइन ड्रॉ करूँगी। ये मेरा फोल्ड होगा। देखिए फ्रेंड, इसको मैं सीधा मार्क कर, कर रही हूँ। और जो भी मेरा टॉप पार्ट था दस इंच उसको निकाल देंगे, ऊपर का जो पैंट था मेरा, और नीचे से जितना आपको लेंथ चाहिए उतना रख लीजिएगा फ्रेंड।
सरसों से भरे खलियान मेरे, जहाँ झूम के भंगड़ा पा न सका, आबाद रहे वो गांव मेरा,
रख के और इंची टेप लेकर तेरह इंच पे पूरा निशान लगाऊंगी और उसको स्केल के हेल्प से सीधा लाइन ड्रॉ करूंगी और इसको cutting करके निकाल दूंगी।
मैं कितना नसीबों वाला था।
ये हो गया मेरा नीचे का चुन्नट का, इसमें ज्वाइंट होगा। और ऊपर से नाप के देख लेंगे अपना कि मुझे कितना लेंथ चाहिए, उतना फोल्ड होगा। नीचे देखिए इतना है मेरा, मुझे छब्बीस इंच लेंथ चाहिए। ऐसे चुन्नट करके इसमें उसको ज्वाइंट करूँगी, नीचे का फोल्ड कर दूँगी। देखिए ये मेरा बचा हुआ फैब्रिक है जिससे मैं दुपट्टा बनाऊंगी। देखिए इतना बड़ा है मेरा फैब्रिक और ये मैं तिरंगा के कलर में लेस ली हूँ और इसको दुपट्टा को चारों तरफ मैं लगाऊंगी। ये स्पेशल पंद्रह अगस्त के लिए ही ड्रेस बना रही हूँ। इसका स्टिचिंग हम नेक्स्ट वीडियो में सिखाएंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही प्यारा प्यारा ड्रेस के लिए हम हम मुझे कमेंट कीजिए। Bye bye friend.